उजेन डोड इस्तित इटावा स्वेत्र में शुकरवार रात को क्रिकेट की बॉल को पैड से मारने पर विवाद हो गया। क्रिकेट खेल रहे कुछ युवक तलवार लेकर एक युवक को मारने दोड़े और उसके घर पर जा कर विवाद करने लगे। विवाद का सिस्टीवी फुटेज भी वारेल हुआ जिसमें कुछ युवक तलवार लेकर विवाद करते हुए नजर आए। मेरे दروازे के पास आई तो मैंने उसे पैर से मार कर क्रिकेट खेल रहे युवक को की और कर दी इसी बात को लेकर लला पास आया और गालिया देते हुए विवाद करने लगा कुछ देर के बाद लला खान उसके साथियों के साथ मुझे तलवार से मारने के लिए दोड़े। वा बोले कि आज तो तुझे जान सही खत्म कर देंगे सिविल लाइन थाना प्रभारी ओपी आहिर ने बताया कि इटावाज शेत्र के त्रिलोक नगर में क्रिकेट की बॉल को पैर से मारने पर विवाद हो गया था विवाद के चलते चार युबक लला सल्मान सोनु खान रवी और फडमा केलाश पिता सोमेश्वर के साथ विवाद करने लगे और तलवार लेकर मारने दोड़े आसपास के लोगों ने बेज बचाप किया था सर इटावाज चेतर में कोई तलवाज बजी का मामदा था क्रिकेट की बात को लेकर विवाद हुआ था जिस पर उन्होंने इस पर हमला किया था टो अरूपियों के अफराज पंजीबच कर विविशना में और दोनुं आरूपियों को गिरफ़तार कर लिए गया है। उन्हें तलवार भी जब्त की गई है। है उसमें जो दो आरूपी और भी है तो उनको भी नामजद किया जाकर उने भी गिरफतार किया जाकर विविश्णा में लिया गया गया है तो यह घर के सामने का यह तो लोग नगर इंटावा दिवास का मैं अपने सुस्राल से मेरी मिसेश वर दोना आये थे और वहां पे गारी टेके गर के सामने और में घर के गई बाहर खड़ा था तो यह में गेंद खेल रहा था इनकी गेंद मेरे पाउं के पास है मैंने उसको उसके पास वापस तो उसने बोला कि क्या तेरा हाथ वड़ गए और क्या चूतिये हाथ से नहीं दे सकता था गें तो मैंने बोला मन कि मैं तेरा नोकर नहीं हूं बस इस्ते में गाली गलोचे हुई वह चला गया घर फिर उसके भाहिव और उसके दोस्तों के लेके आया लला सलमान तलवार लेके आया में गर्म में पर हमला करा मैं अगर पाडोसी और रिष्तेदार नहीं बचाते कोई तुम्हें को जान से मार देता यह चार लोग आये थे रिपोर्ट की मैंने थाने पर आगे प्रसाशन के उपर है क्या नाना है केलास गुजरिया त्लोग नगर इ प्रेजिए स्कूल के सामने